जय माता दी दोस्तों, जनवरी माह का दूसरा दिन, मंगलवार का दिन तुला राशि के लोगों के लिए सारे बिगड़े काम को बनाने वाला है। ये जो दिन है ये संकट मोचन की कृपा से आपके हर एक काम को सुधारेगा, आपके लिए हर एक काम की राह को आसान करेगा। बहुत ही बेहतर दिन आपके लिए ये साबित होने वाला है। तो इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे कि ये 2 जनवरी 2024 मंगलवार का दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा। तो चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं चैनल के साथ। अब ये देखिए, मंगलवार का दिन है और इस वर्ष 2024 का पहला मंगलवार है। इस दिन कई ऐसे बड़े परिवर्तन होंगे जो आपकी दिनचर्या में प्रभाव लेकर आएंगे, जो आपके जीवन में बड़े-बड़े बदलाव लेकर आएंगे। अब इस दिन कई योगों का निर्माण भी होगा। इस दिन त्रिपुष्कर योग बन रहा है, इस दिन रवि योग बन रहा है, इस दिन सौभाग्य योग बन रहा है। सौभाग्य योग का मतलब होता है कि आपके सौभाग्य को बढ़ाने वाला, आपके भाग्य को 100 गुना करने वाला। आज का दिन आपके लिए बहुत बेहतर साबित होने वाला है। ये दिन आपकी आर्थिक पूंजी में बढ़ोतरी करेगा। आप अपनी जो पूंजी है, जो आपके पास धन है, उसको सोच समझ कर लगाएं, क्योंकि हर एक व्यक्ति के मन में ना अमीर बनने की चाहत बहुत ज़बरदस्त होती है। और अभी ये जो वर्ष शुरू हुआ है इसमें आपके अंदर अमीर बनने की चाहत बहुत ज़्यादा रहेगी, जिससे क्या होगा, हर एक चीज़ें आपको अपने हिसाब से अच्छी लगेंगी। कोई व्यवसाय है, किसी ने कोई ऑफर दिया तो वो भी आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। किसी ने आपको अपने किसी काम में पार्टिसिपेट करने के लिए बोला, यानी कि आपको किसी योजना से जुड़ने के लिए बोला, वो भी आपको बहुत अच्छी लगेगी। लेकिन क्या होगा, अगर आपने सोच समझकर किसी भी चीज़ को नहीं किया तो ये जो अमीर बनने की चाहत है आपको नुकसान की तरफ लेकर जा सकती है, किसी बुरे व्यवसाय में फंसा सकती है, किसी गलत योजना से जोड़ सकती है। लोग आपके व्यवहार का, लोग आपके जो पैसे हैं उनका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान तो यहाँ रखना होगा। चाहत रखें, अमीर बनने की चाहत रखें, लेकिन सही चीज़ें चुनें, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करें, अच्छी रणनीति के साथ काम आप करें। पैतृक संपत्ति है और पैतृक संपत्ति अगर आपको रिसेंटली मिली है, जल्दी में मिली है, तो एक चीज़ और याद रखें कि उसका दुरुपयोग बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये पैतृक संपत्ति जो कि आपके पिताओं की संपत्ति है, आपके पूर्वजों की संपत्ति है, उसका सही इस्तेमाल करेंगे, आपके आगे आने वाले नस्ल को, अपने आगे वाले आने वाली जनरेशन को आप इससे कई गुना दे सकते हैं। तो ध्यान रखें इन चीज़ों का। धन संपत्ति के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा है।
आप अगर मेडिटेशन करेंगे, अपने शरीर को फिट रखेंगे, मानसिक रूप से भी अपने आप को फिट रखेंगे, उसके लिए क्या करना है? ध्यान करना है, योग करना है और ये करना बहुत उपयोगी होता है। इससे आपकी एकाग्रता बनती है, इससे आपके डिसीज़न लेने की पावर बढ़ती है, आप अच्छे डिसीज़न ले पाते हैं। होता है ना, जो लोग डिसीज़न नहीं ले पाते हैं, बहुत ज़्यादा दुविधा में रहते हैं, समझ ही नहीं आता है कि क्या करें क्या ना करें, कई सारी चीज़ें दिख रही हैं, एक चीज़ चुननी आपके लिए मुश्किल हो जाती है। ऐसे लोगों को मेडिटेशन ज़रूर करना चाहिए। प्रतिदिन करें, थोड़ा थोड़ा करें, लेकिन करें। ये योग आपको उन सभी चीज़ों में आपके लिए पावरफुल चीज़ें बनाता है, यानी आप अच्छे डिसीजन ले सकते हैं। जहाँ दुविधा है वहाँ बहुत अच्छा कार्य कर सकते हैं। अपने लिए अपने मन में आज पैसे बचाने का ख्याल पूरा दिन रहेगा और अच्छी चीज़ है। पैसे बचाने का ख्याल अगर आपके मन में आता है तो आपके लिए ये पॉजिटिव चीज़ है। आप इसी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो धन भी संचित कर पाएंगे और अपने काम को आगे भी लेकर जा पाएंगे और उचित बचत में भी आपको यहाँ कामयाबी मिलेगी। कुछ अच्छे लोगों से मुलाकात होगी, कुछ प्रभावशाली लोगों से मुलाकात होगी। इन महत्वपूर्ण लोगों से मिलकर आप कुछ जान पाएंगे और उनके साथ कुछ अच्छी गतिविधियों में शामिल हो पाएंगे। सामाजिक तौर पर भी आप सक्रिय रहेंगे, अच्छे मौके आपको प्राप्त होंगे। जहां आपको ऐसी जगह जाने का मौका मिले जहां समाज से आपको जुड़ना है या फिर ऐसे लोगों से आपको मिलना है जो अनुभवी हैं, जो ज्ञाता हैं, जो अपने काम में एक्सपर्ट हैं, तो ज़रूर जाएं। ऐसी जगह जाने से आपका खुद का ज्ञान बढ़ेगा, आपको नई चीज़ें पता चलेंगी, कुछ करने का मौका भी आपको मिलेगा। ऐसी चीज़ को कभी इग्नोर ना करें। आज आपके दिल की धड़कनें भी बढ़ने वाली हैं क्योंकि आपके प्रिय के साथ ताल से ताल मिलाती नजर आएंगी। और हाँ, ये प्रेम का ही खुमार होगा। प्रेम जीवन के लिहाज से बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। इस दिन हर काम में प्रगति देखने को आपको मिलने वाली है अपने कार्य क्षेत्र में भी। अगर आप सोचते हैं कि यार दोस्तों के साथ ज़रूरत से ज़्यादा अधिक वक्त बिताना आपके लिए सही है, तो आपके लिए बिल्कुल गलत है। दोस्तों के साथ वक्त बिताएं, दोस्तों को अपनी बातें भी बताएं, दोस्तों के साथ शेयर भी करें, लेकिन ऐसा नहीं कि आप हर वक्त अपने दोस्तों के साथ बिताएं। अपने काम पर भी उतना फोकस दें और अपने परिवार पर भी उतना ही ध्यान आपको देना है। जितने दोस्त महत्वपूर्ण हैं उतने ही परिवार के सदस्य महत्वपूर्ण हैं, उतना ही आपका काम महत्वपूर्ण है। अगर आपका काम नहीं चला, अगर आप दोस्तों में ही वक्त बिता रहे हैं और अभी तक आपने कुछ काम नहीं किया, अगर आपने अभी तक अपने करियर पर ध्यान नहीं दिया है, तो ये दोस्त भी आपका साथ छोड़ देंगे अगर आप पीछे रहते हैं, क्योंकि उनके दोस्त बदल जाएंगे लेकिन आप वहीं खड़े रह जाएंगे। तो ध्यान रखें, ऐसा करने पर आने वाले समय में दिक्कत भी हो सकती है और परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। और कुछ नहीं तो जीवन में आपको इस समय के जो नेगेटिव चीज़ें होंगी उनकी बहुत याद आएगी, काश आपने उस समय पे कार्यों को कर लिया होता, उस समय आपने ध्यान दे लिया होता। जीवन साथी के साथ मिलकर कुछ अच्छी योजना बनाएंगे, कुछ खास योजना बनाएंगे इस दिन को अपने लिए अच्छा बनाने के लिए। ये मंगलवार का दिन है, हनुमान जी का दिन है, बजरंग बली का दिन है और ये कलयुग के देवता हैं बजरंग बली। और देखिए यहाँ बजरंग बली की यानी हनुमान जी की पूजा अर्चना करने से शनि मजबूत होते हैं, कुंडली में मंगल मजबूत होते हैं, मंगल की स्थिति मजबूत होती है। तो दिन की जब शुरुआत करेंगे तो हनुमान जी की पूजा के साथ करें। हनुमान जी की पूजा करने से मंगल दोष भी दूर होता है और भक्त करने से यानी पूजा पाठ करने से, उनको प्रसन्न करने से सारे बिगड़े काम भी बनते हैं, आपको बल की प्राप्ति होती है। इसीलिए उनका साथ तो आपको छोड़ना ही नहीं है। ये दिन बहुत बेहतर साबित होगा। आर्थिक पूंजी में बढ़ोतरी भी दिखाई दे रही है और अपनी जो आपके पास पैसे हैं ना, पूंजी है, कहीं लगाने के बारे में सोच रहे हैं तो सोच समझ कर लगाएं, सोच समझ कर लगाएंगे तो अच्छा रहेगा। आज आप पाएंगे कि कुछ लोगों के लिए कार्यक्षेत्र बदला बदला सा नजर आएगा या फिर आपको कोई नई नौकरी मिलने वाली है। जिनके पास नौकरी नहीं थी, नौकरी की तलाश कर रहे थे तो नौकरी नई भी मिल सकती है। ये किसी नई शुरुआत का समय आपके लिए हो सकता है। और थोड़ा सा दिक्कतें होंगी, बदलाव से परेशान ना हो, बदलाव को एक्सेप्ट करें, इससे आपको लाभ ही होगा और आप अपने जिन लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं ना, उनके नज़दीक आप पहुंचेंगे, उनको नज़दीक जाने में, उनके पास पहुंचने में आपको मदद मिलेगी। कुछ आकर्षक चीज़ें आपके जीवन में होंगी, कुछ शैतानी चीज़ें भी होंगी, नटखट चीज़ें भी होंगी। किसी का नटखट स्वभाव आपको दीवाना बना सकता है और कुछ लोगों के लिए पार्टी में जाने का भी वक्त है। आपका व्यक्तित्व आपको पार्टी की जान बना देगा, बहुत मज़े भी करेंगे, शायद आप नए लोगों से भी परिचित होंगे और समय के मुताबिक कुछ साथी ढूंढने के लिए भी अच्छा समय है ये। तो अपने समय का सदुपयोग करें। जिन चीज़ों की आपको आज के दिन में चाह है उनको पाने के लिए भी मेहनत करनी है। कोई जल्दबाजी ना करें। अगर आपके दिल से जुड़ी चीज़ें हैं तो बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। सुबह को 11 बजे से दोपहर के 2 बजे तक का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। इस समय अवधि में आप अपने कुछ ज़रूरी कार्यों को पूरा कर सकते हैं। ये जो समय है, इस समय अवधि में किए गए कार्य आपके बहुत ही ज़्यादा शुभ रहने वाले हैं। अगर आप अपने जीवन में संकटों से निजात प्राप्त कर पाना चाहते हैं तो देखिए, अगर आपको गुस्सा बहुत आता है और जब गुस्सा बहुत आता है ना तो बने बनाए काम बिगड़ने लगते हैं। वैसे तो तुला राशि के जातकों को कम आता है, लेकिन जब आता है तो बहुत ही ज़्यादा ऐसा आता है कि आपको पता ही नहीं होता है क्या करना है और गुस्से में कुछ भी कर सकते हैं, फिर वो चाहे अपना हो उसको भी सुना सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मंगलवार को हनुमान जी की पूजा जरूर करनी है। और मंगलवार को हनुमान जी की जब पूजा करेंगे तो बूंदी का भोग लगाकर सब लोगों में वहाँ पर प्रसाद के रूप में आप बांट देंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर आपको हर कष्ट से मुक्ति मिल जाएगी और आपके गुस्से में भी कहीं ना कहीं आपको कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि मंगल क्रोध बढ़ाने का कार्य करते हैं तो मंगल घटाने का भी कार्य करेंगे। अगर आप किसी ऐसे उद्यम से, ऐसे व्यवसाय से, ऐसे काम से निपट रहे हैं जिसके लिए आपको कुछ संसाधनों की आवश्यकता है। तो ऐसा मानकर चलें कि आज आपका जो वो मानसिक दबाव था ना, जिसका आप अनुभव कर रहे थे, वो कम होता दिखेगा, क्योंकि आज कोई सहकर्मी, कोई समूह, कोई व्यक्ति आपको लाभान्वित करेगा, यानी आपकी उन परेशानियों को दूर करने का कार्य करेगा। आज के दिन आपको क्या करना है, जो तुला राशि के जातक हैं उनको हर एक व्यक्ति की बातों पर ध्यान देना होगा। किस व्यक्ति का अनुभव क्या कहता है, किस व्यक्ति से आप क्या सीख सकते हैं, इन चीज़ों को अपने काम में आप इम्प्लीमेंट करेंगे तो आपके लिए अच्छी चीज़ें रहेंगी। ये एक अच्छा दिन है आपके सामने है, आपके हर एक चीज़ों के लिए, आपके दोस्तों के लिए, परिवार के लिए, आपके शैक्षणिक जीवन के लिए, जो शिक्षा से जुड़े हैं, अच्छे परिणामों की प्रतीक्षा कर रहे हैं। और दूसरी तरफ आप अपनी जो एकाग्रता है उसको भी बढ़ाने का काम नहीं कर रहे हैं, तो आपको अपनी एकाग्रता को बढ़ाना है। अपने जो भी काम कर रहे हैं आप, चाहे आप एक स्टूडेंट हैं, चाहे आप एक वर्कर हैं, आप काम करते हैं, तो अपनी एकाग्रता को बढ़ाएं, अपनी उन चीज़ों पर फोकस करें जिनको आपको प्राप्त करना है। नया वर्ष है, नए वर्ष की शुरुआत नए बदलाव के साथ करें। बस चर्चाओं का के बारे में ही बात ना करें, अपने आप को उस काबिल बनाएं कि आपकी भी चर्चा हो। तो ध्यान रखना है इन चीज़ों का। बाकी ये मंगलवार का दिन मैंने आपको उपाय बता दिए हैं, इन उपायों को करें। और जो शुभ रंग रहेगा इस दिन आपके लिए ग्रीन कलर रहेगा, ग्रीन कलर का आप उपयोग कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।